जो हमारा एवालवेशन निकला है बोग 30 and 60 सेमिस्टर में हम उससे सैट्सफाइड नहीं है अपनी बात कहती हूँ हमने एजुकेशन में 80 मार्क्स किये मुझे उसको 27 आ गये क्या बात अगर आदा ही एवालवेशन तायार था तो उनको इस बारे में सूचना चाहिए उनको आदे एवालवेशन पर काम नहीं करना चाहिए उसके बाद उसको रिलीज करना है सब इसकते हैं मेरा नाम उमर एडबर हमने यहां पर प्रोटेस्ट किया इसलिए जीडिसी आजन के सामने क्यूंकि जो हमारा एवालवेशन निकला है बोथ 13 सिमिस्टर में हम उससे सैट्सपाइंड नहीं है क्योंकि जो बच्चों को मार्कस रखे गए है वहालवेशन में वहां हमको कभी भी हमको एकसेप्ट नहीं है क्योंकि सार जिस बचे ने कलास में जाके 90 मारकस आउट आफ नाइन्टी किये उसको खाली 36 मारकस रखे गए और कई पर ऐसा भी हुआ है कि उसको 36 मारकस भी नहीं और उनको ये सुचना चाहिए कि हम 6 दिनों में इनका result कैसे डिकलेड आगर आदा ही evaluation तयार था तो उनको इस बारे में सुचना चाहिए, उनको आदे evaluation पर काम नहीं करना चाहिए, उनको पहले full evaluation पे काम करना चाहिए, उसके बाद उसको release काम है, पहला जो उन्होंने बोला कि आप रियेवालवेशन के लिए हमें रियेवालवेशन खुद नहीं करने अगर गलती उस अगर गलती इवालवेटर्स की है तो हम पेसे क्यों बारेंगे युनिवर्सिटी को खुद चाहे कि हमारी डिमांड यह कि फिफ्ट एंट सिस्थ सेमेस्टर अल मदब करती हूं सब को फैल हैं सब आल सब्जेक्टिस किसी को तो पॉंच मार्कस रखे इन्होंने किसी को तो आठ दस बस यह क्या हमारे सब नाइनसाफ हुए हमने तो एजुकेशन में अपनी बात कहती हूं हमने एजुकेशन में 80 मार्कस किये मुझे उसको 27 आग यह क्या हम इसे बोलते हैं सब के यह कैसा इनसाफ हे कैसा बोलते हैं कि यह हुआ रहा हमारी कॉलिज की नहीं बात है सब कॉलिज की बात हैं हमारे इनसाफ चाहिए बस और कुछ नी कि हूरा हमारी जो पूश है सब ऑलविट की जाए Eyes दो भाड हैं दोबारा झाल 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 झाल